तो Parvati-Kali-Sindh-Chambal योजना को हरी झंडी मिल गई है। मध्य प्रदेश और राजस्थान सरकार के बीच समझौता हस्ताक्षर हुआ है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत की मौजूदगी में समझौता हुआ।
मध्य प्रदेश के सीएम और राजस्थान के सीएम दोनों ने एमओयू पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। समझौते से पश्चिमी MP को काफी फायदा होगा। परियोजना से MP के 26 जिलों को फायदा होने वाला है। पचहत्तर हजार करोड़ रुपए से इस परियोजना की लागत इसमें आनी है। परियोजना से लगभग पांच लाख साठ हजार हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई होगी। तो यानी कि जो मांग उठ रही थी उस दिशा में एक बड़ा कदम उठा लिया गया है। अब चंबल सिंध नदी के लिंक से कहीं ना कहीं दोनों ही राज्यों को फायदा मिलता नजर आएगा। और केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत की मौजूदगी में पार्वती काली सिंध चंबल नदी को जोड़ने पर दोनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने सहमति जताते हुए एमओयू पर हस्ताक्षर किए।
Parvati-Kali-Sindh-Chambal परियोजना नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान जो सम्माननीय अटल जी के समय नदी जोड़ने के प्रकल्प के तहत बना था, दुर्भाग्य से वो आगे नहीं बढ़ पाया। एक नई नदी जोड़ने की परियोजना, एक प्रकल्प भारत सरकार के नेशनल वाटर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने बनाया था और मुझे अत्यंत प्रसन्नता है कि इस प्रकल्प पर इस सम-, आज दोनों राज्यों ने भारत सरकार के साथ में समझौता पत्र पर हस्ताक्षर किया है और एक मार्ग जो है इस दिशा में, इस परियोजना के आगे बढ़ने की दिशा में प्रशस्त हुआ है।
निश्चित रूप से ये आज का दिन हमारे लिए यशस्वी प्रधानमंत्री के मौजूदगी में, खासकर उनकी सरकार के माध्यम से मालवा, चंबल ये अंचल तो ये बहुत कष्ट के जिले थे, जहां हम अगर मुरैना, ग्वालियर, गुना, शिवपुरी, इधर आगर, राजगढ़, उज्जैन, देवास, ये पूरा बेल्ट जो हमारा ड्राई बेल्ट था, इस बेल्ट के अंदर पानी की न केवल उपलब्धता होगी जिससे हमारा औद्योगिकरण का भी बेल्ट नया बनेगा, बल्कि सिंचाई का बहुत बड़ा रकबा बढ़ेगा। लगभग 3 लाख हेक्टेयर से ज़्यादा ज़मीन की सिंचाई होने वाली है। हमारे सभी धार्मिक स्थान, सभी पर्यटन के केंद्र, सभी प्रकार के संस्थान विकास के लिए पश्चिमी मध्य प्रदेश के लिए ये बहुत बड़ा एक तरह से वरदान है।
जो, जो दो दशकों से जो मांग उठ रही थी उस पर जाकर अब सहमति बनी है और शिवम कहीं ना कहीं अब एक बड़ा फायदा मिलता हुआ नजर आएगा। हमारे साथ हमारी सहयोगी नीलम सीधा भोपाल से जुड़ गए हैं। जरा नीलम को लेकर आइए स्क्रीन पर। और नीलम, जिस तरीके से अब इस योजना को, क्योंकि दो दशकों से इसकी मांग उठ रही थी, कभी राजस्थान की तरफ से इस पर फैसला नहीं हो पाया, कहीं दोनों राज्यों के बीच में असमंजस की स्थिति रही, आखिरकार उस समझौते पर हस्ताक्षर हो गए। क्या ब्लूप्रिंट होगा, कैसे इसका सीधे तौर पर फायदा मध्य प्रदेश के कई जिलों को मिलने वाला है?
जाहिर तौर पर देखिए, करीब दो दशक से ये परियोजना लंबित थी, लगातार इस पर बातचीत तो की गई पर कोई जो है हल नहीं निकल पा रहा था। पर अब जो है जाकर के अब एमओयू पर साइन हो गया है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और राजस्थान के मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा ने केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय और केंद्रीय मंत्री के मौजूदगी में एमओयू पर जो है साइन कर दिए हैं। त्रिपक्षीय समझौता किया गया है, यानी कि मध्य प्रदेश, राजस्थान और केंद्र सरकार, ये तीनों ही पार्टियां इस एमओयू में जो है रहेंगी। अगर हम फायदे की बात करें तो देखिए, मध्य प्रदेश का जो उत्तरी इलाका है जिसमें कि ग्वालियर चंबल संभाग के जिले आते हैं, यहाँ पर सूखे की समस्या अक्सर ही देखने को मिलती है। इस वजह से ही राजस्थान के साथ जो है समझौते की बात लगातार की जा रही थी, जिसमें कि पार्वती, काली सिंध और चंबल नदी तीनों के जल के बंटवारे को लेकर के समझौता किया जाना था। अब जब ये समझौता हो गया है तो इस परियोजना में करीब पचहत्तर हजार करोड़ की लागत आएगी। फायदे की अगर हम बात करें तो करीब साढ़े पाँच लाख हेक्टेयर से भी ज़्यादा ज़मीन पर जो है सिंचाई हो सकेगी, यानी कि खेती को भी फायदा होगा, किसानों को काफ़ी ज़्यादा राहत यहाँ पर मिलती हुई नजर आ रही है इस परियोजना के जरिए। और इसके अलावा दोनों ही राज्यों के 26 जिले, जिनमें राजस्थान के 13 जिले और मध्य प्रदेश के 13 जिले, ग्वालियर, दतिया, भिंड, मुरैना, शिवपुरी, श्योपुर, अशोकनगर, वो ये तमाम जिले जो राजस्थान की बॉर्डर से लगते हैं और उनके आसपास के तमाम इलाके जो हैं इस परियोजना के तहत आ जाएंगे। तो यहाँ पर जो है सूखे से फायदा मिलेगा, किसानी बढ़ेगी, क्योंकि सिंचाई के लिए अब पर्याप्त मात्रा में पानी मिल पाएगा। तो जाहिर तौर पर एक बड़ी राहत यहाँ पर दोनों राज्यों के लोगों को मिलेगी, क्योंकि अब पानी की अगर यहाँ पर पर्याप्त मात्रा में उपलब्धता होगी तो तमाम तरह के रोजगार के लिए भी जो है अवसर खुल सकते हैं, ये बात भी कही जा रही है। दो दशक से ये पूरी परियोजना लंबित थी।
हम्म।
2004 में भी राजस्थान की तरफ से रिपोर्ट तैयार की गई थी, फिर 2019 में भी एक रिपोर्ट तैयार की गई थी और अब इन दोनों ही जो रिपोर्ट तैयार की गई थी परियोजना के लिए, उन्हें समावेशित करते हुए ये नई परियोजना जो है अब अस्तित्व में आ गई है। जी।
बिल्कुल।